हेलो दोस्त, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल the human valley में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिजियोथेरेपी के जो फॉर्म आ चुके हैं, जिसमें चार कॉलेज इंक्लूड हैं। First of all NILD Kolkata, second SVNIRTAR, third N I P M D, fourth Pandit Deendayal Upadhyay national institute जो कि न्यू दिल्ली में। ये फिजियोथेरेपी के कॉलेजेस हैं जो कि गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं। इसमें आपको एडमिशन लेना है तो आपको एक एंट्रेंस एग्जाम पास करना होगा, उसके थ्रू आपको एडमिशन मिलेगा। और ये गवर्नमेंट कॉलेज है जिसमें स्टाइपेंड भी मिलता है। अगर आप इंटर्नशिप जो फोर एंड हाफ ईयर का जो आपका कोर्स होता है, अगर उसके दौरान जो हाफ ईयर का इंटर्नशिप चलता है उसमें आपको स्टाइपेंड भी मिलता है। ये ऐसा पहले ये चारों पहले ऐसे कॉलेज हैं जो स्टाइपेंड देते हैं in physiotherapy, orthoped, orthotics and prosthotics and occupational therapist को। तो सबसे पहले हम आपको बात करने वाले हैं NILD Kolkata, SVNIRTAR, N I P M D and Pandit Deendayal Upadhyay जो कि न्यू दिल्ली में। इन सब कॉलेज के बारे में जो एडमिशन डेट मतलब कि जो एप्लीकेशन फॉर्म आ चुका है उसके बारे में रिगार्डिंग आपसे बात करने वाले हैं। सारी चीज़ें आपको इसी वीडियो में मिल जाएगी। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना, शेयर कर देना। चैनल को इसलिए सब्सक्राइब करना होगा क्योंकि लास्ट टाइम पे जितने भी इन्फॉर्मेशन दिए थे वो एट्टी टू नाइन्टी परसेंट आपको बहुत इफेक्टिव रहा है वीडियो। तो जो भी स्टूडेंट, जो भी बच्चे जो ट्रस्ट किए, जो वीडियो को देखे वो और गए एडमिशन के लिए, उनको मतलब वहाँ पे काउंसलिंग के बाद उनको सीट भी मिल चुकी है थी। मतलब बहुत सारे बच्चों को सीट मिल गई थी जो भी अप्रॉक्स गए हुए थे। जितना मैंने रैंक बताया हुआ था, जितने नंबर तक बताया हुआ था, उतने रैंक और नंबर तक बच्चों बच्चे जो भी एडमि काउंसलिंग के लिए गए थे उनको सीट मिल गई थी। तो इस बार हम बात, अभी हम एप्लीकेशन की बात करेंगे, जब काउंसलिंग होगी तो काउंसलिंग की बात करेंगे। तो एप्लीकेशन की बात करने वाले हैं। एप्लीकेशन में आपको बता दूँ कि जो कि इसमें बैचलर तीन कोर्सेस हैं, bachelor of physiotherapy, bachelor of occupational therapy, bachelor of in prosthetics and orthotics. तो ये चार कॉलेज इंक्लूड हैं, चारों कॉलेज के बारे में आपको बता दिया। इसके बाद हम बात करने वाले हैं कि जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन, उससे पहले हम आपको बताएंगे कि एप्लीकेशन फ़ीस कितनी होती है। तो application fees for S C S T and P W D candidate के लिए आठ सौ रुपये हो है एंड जनरल जो उसके अलावा जो भी कैटेगरीज हैं उनके लिए एक हज़ार। इसमें एक इन्फॉर्मेशन दिया है U D I D card holder, अगर आप U D I D card holder हैं तो आपकी जो फीस है वो आपको नहीं देनी होगी, ठीक है। आपकी फ़ीस जो है आपका फ्री कार्ड होल्डर है तो आपको फ्री लग हो जाएगा, आपको फ़ीस नहीं सबमिट करना होगा, ठीक है। इसके अलावा आपको सीट लॉकिंग फ़ीस जो होती है वो दस हज़ार रुपये है, एडजस्ट विद कोर्स फीस, वो कोर्स के साथ एडजस्ट फीस एडजस्ट हो जाएगा। इसके अलावा हम नेक्स्ट बात करेंगे पब्लिकेशन, जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो लास्ट डेट जो है बारह छः दो हज़ार तेईस को, यानी कि छः बारह जून को आपका लास्ट डेट है एप्लीकेशन एग्जाम का, जो कि एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है, सत्रह अप्रैल से ही आपका फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया है। तो लास्ट डेट जो है बारह जून दो हज़ार तेईस पाँच बजे इवनिंग में फाइव पी एम तक रहेगा। एडमिट कार्ड इन्होंने दे दिया है, ऑलरेडी डेट दे रखा है सोलह जून से तीस जून के बीच में। इन्होंने एक कोई अप्रॉक्स टाइम नहीं दिया, मतलब इन बिटवीन करके बोला है। उसके नेक्स्ट जो है exam date of exam entrance exam ninth July, यानी नाइन्थ जुलाई को इन्होंने दिया है, संडे को। उसके अलावा रिजल्ट रिजल्ट आपका कब आ जाएगा सत्रह जुलाई को, उसके अकॉर्डिंग जैसा भी होगा वो डेट थोड़ा सा चेंज होता रहेगा, उसके अकॉर्डिंग आपको इसी चैनल के माध्यम से आपको इन्फॉर्मेशन सारी मिलती रहेगी। इसके अलावा इन्होंने first round counselling, second round counselling, third round counselling में डेट चेंज हो जाते हैं, इसलिए आपको थोड़ा इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसके अलावा जो कि आपको पता होना चाहिए इसमें क्या क्या देख सकते हैं आप। डिसेबिलिटी भी ब्रॉडली ग्रुप इन्होंने दे भी दिया है कि किस तरह से डिसेबिलिटी आप होती है पर्सन में, सारी चीज़ें इन्होंने इन्फॉर्मेशन दे रखा है। बट हम आपको एप्लीकेशन से रिलेटेड बात कर रहे हैं तो आपको एंट्रेंस एग्जाम से बताएंगे, पेपर पैटर्न क्या है वो हम बताएंगे, फिजियोथेरेपी ऑक्यूपेशन, सारी चीज़ें आपको हम इस वीडियो में देने वाले हैं। तो जो आ, आपको एप्लीकेशन हम इससे पहले हम आपको बता दें जो चार कॉलेजेस हैं इनका कोर्स कितने ईयर का है प्रत्येक जो भी जैसे कि BPT होगा, BOT एंड BPO, तो इन सभी का course four and half month का हो, हाफ ईयर का होता है। तो four year and six month internship होती है। सभी देख लीजिए यहाँ पे नील कोलकाता में सेम ही है, SVNIRTAR, N I P M D, P D U, N I P P D, तो इसमें सभी में सेम ही है। ये कहाँ पे है ये स्थिति ये भी आप देख सकते हैं, कोर्स कौन कौन से सब में ये। इसके नेक्स्ट हम बात करेंगे सीट्स में कितनी होती हैं, फिर इसमें हम बात करेंगे पेपर पैटर्न क्या होता है, सारी चीज़ें आपको देखिए। जो आपका पेपर है वो दो घंटे का होगा, 120 मिनट का ड्यूरेशन होने वाला है, ठीक है। Question will be multiple choice, objective, ten plus two standard. आप ध्यान रखिएगा टेन प्लस टू स्टैंडर्ड पे क्वेश्चन आने वाला है, तो आप ये चीज़ आपको दिमाग में जरूर ध्यान देना होगा। पेपर पैटर्न वन पेपर, हाँ एक पेपर के दो पार्ट है। पेपर ए में क्या होगा, दस, दस कुछ दस नंबर के जो आपके जनरल एबिलिटी जनरल नॉलेज से क्वेश्चन आने वाले हैं। उसके बाद नाइन्टी जो नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, यानी कि तीस तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस थर्टी क्वेश्चन फिजिक्स के, थर्टी क्वेश्चन केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के। जूलॉजी बॉटनी वही, अगर बायोलॉजी आप हैं तो आप फिजियोथेरेपी कर सकते हैं, BOT कर सकते हैं, BPO भी कर सकते हैं। बट आपको मैथमेटिक्स है तो आप फिजियोथेरेपी नहीं, BPT नहीं कर सकते, बाकी दोनों फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे, इसमें देख, देख सकते हैं इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं, ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं। इसके अलावा आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो हम आपको आगे आपको बता देंगे। आप इसमें आपकी एज कितनी हो चाहिए, आपकी एज सत्रह साल होनी चाहिए। बारह जून से आप जब निकालेंगे आप अपना एज, तो एज जो लिमिट है वो आपके सत्रह मिनिमम कम से कम आपकी सत्रह साल एज होनी चाहिए। अगर आप सत्रह साल से कम है तो आप फॉर्म नहीं फिल कर सकते हैं।
अपर एज लिमिट इन्होंने दे नहीं दे रखा, कोई भी अपर एज लिमिट नहीं दे रखा है। बट जो न्यू दिल्ली का पंडित दीनदयाल उपाध्याय, इन्होंने भी सत्रह, इन्होंने थोड़ा सा चेंजिंग दिया है, सत्रह ईयर ऑन एज इकतीस दिसंबर दो हज़ार तेईस से इन्होंने दिया, कोई अपर लिमिट एज नहीं दे रखा है, इनका थोड़ा अलग रूल चलता है। तो इसको आपको ध्यान में ज़रूर रखना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट टाइम बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो काउंसलिंग से अच्छे नंबर होते हुए भी बाहर हो गए थे। अब इसमें बात करेंगे BPT, BOT, BPO में, आप देख सकते हैं यहाँ पे ten plus two science equivalent to the physics, ये सब आप सम, सम, देख रहे हैं, चालीस परसेंट आपका होना चाहिए इंटरमीडिएट में। इसके अलावा SVNIRTAR कटक एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं, सारी चीज़ें हमने आप बता दें, नील वन बाई वन आपको दिखा दे रहे हैं। तो जो मेन मेन है वो आपको इसमें हम बता दे रहे हैं। अब कितनी सीटें हैं किसमें, किन इन तीनों कॉलेजेस में कितनी, SVNIRTAR Cuttack, NILD Kolkata, N I P M D Chennai, इन सभी में फिजियोथेरेपी की, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, प्रोस्थेटिक ऑर्थोटिक कितनी कितनी सीटें हैं। Total sixty two seat physiotherapy की है, total B O T and B B. अब इसमें देखो विभाजन किया गया है, जनरल अनरिजर्व के थर्टी वन सीट है, एस सी की नाइन सीट है, एस टी की फाइव सीट है, ओ बी सी की सेवनटीन सीट है। ठीक है, इसमें E W P J N ये सब कोई भी कुछ भी नहीं है। तो सेम आप यहाँ पे देख सकते हैं कितनी कितनी सीटें आपको ये ब्राउज़र आपको मिल जाएगा हमारे TELEGRAM CHANNEL पर। टेलीग्राम का LINK हमारे डिस्क वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब नेक्स्ट हम बात करेंगे पंडित दीनदयाल उपाध्याय यानी कि चेन्नई, जो कि न्यू दिल्ली में है, इसकी हम बात करने वाले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो कि सिक्सटी एट सीटें हैं BPT की, BOT की सिक्सटी एट है, BPO की थर्टी नाइन सीट है। अनरिजर्व में ये आप देख सकते हैं इस तरह से इन्होंने डिवाइड किया हुआ है। जो भी सीटें हैं इसमें रिजर्वेशन भी चलता है। तो एस टी में फाइव सीट है, five five and three, S C में ten ten and six, O B C की बात करें तो एटीन एटीन एंड इलेवन सीटें आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिख रहा है जिस तरह से सेम। इन नेक्स्ट हमारे vertical reservation and horizontal reservation, ये हम थोड़ा नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे क्योंकि लंबा हो जाएगा वीडियो, इसलिए नेक्स्ट वीडियो हम आपको बताएंगे ये क्या होता है। फिर उसके बाद हम आपको बताएंगे फीस स्ट्रक्चर के बारे में, फ़ीस क्या क्या कितनी लगती है सारे कॉलेजेस के आप नाम देख सकते हैं वन बाई वन आपको यहाँ पे फ़ीस देखने को मिल जाएगा। ट्यूशन फ़ीस जो है कितना चौबीस हज़ार सात सौ पचास रुपये है यहाँ पे जो कि इन्होंने दे रखा है। ट्यूशन फीस चौबीस हज़ार सात सौ पचास। नील कोलकाता का SVNIRTAR का है पंद्रह हज़ार छः सौ पचास, नील चेन्नई का है जो कि उन्नीस हज़ार पाँच सौ है। उसके बाद पंडित दीनदयाल उपाध्याय का है पंद्रह हज़ार आठ सौ चालीस रुपये है और उन्होंने एडमिशन फ़ीस भी ले रखा है छ तीन हज़ार छः सौ रुपये। ठीक है, इसके अलावा आप देख सकते हैं लाइब्रेरी, सिक्योरिटी, स्पोर्ट्स, कल्चर, ये सारी चीज़ें इन्होंने दे रखा है। टोटल हम आप बात करेंगे टोटल कितना आपका फीस लगना, हॉस्टल की बात करें तो चौबीस हज़ार, बारह हज़ार, अट्ठारह, सत्रह हज़ार। तो हॉस्टल का आप इस वन बाई वन देख सकते हैं किसमें ज़्यादा है किसमें कम है।
बट इसमें आपको देखना पड़ेगा, आप एकोमोडेशन भी कुछ लगते हैं कहीं कहीं पे, तो ठीक है। जो आपकी फ़ीस लग रही है टोटल आपको बता दें, नील कोलकाता में जो है इसमें पेबल होगा sixty one thousand per year. उसके बाद कटक उड़ीसा का में है मतलब कि forty eight thousand per year SVNIRTAR में सबसे कम आई थिंक, उससे भी कम आपको नील चेन्नई में यानी कि N I P M D Chennai में भी आपको फोर्टी फोर थाउजेंड रुपये पे करने। न्यू दिल्ली में आपको fifty one thousand five hundred twenty रुपये आपको फीस जो टोटल वन ईयर की आपको पड़ जाएगी, ठीक है। इसके अलावा हम आपको बात करें जनरल रूल्स जो होते हैं, इनमें वही सेम रूल्स होते हैं, वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे। उसके अलावा आपको इंस्ट्रक्शन जो भी देना है, मतलब ऑनलाइन आपको जो भी करना है, वो सारी चीज़ें आपको हमारे थ्रू, हमारे चैनल के थ्रू आपको मिल जाएगा, ठीक है। बाकी ये सब फॉर्म भरने का है तो फॉर्म आप भर सकते हैं, recent passport size photograph, signature, left thumb impression, ठीक है, P W D U D I D, आप ये सब यूज कर सकते हैं one by one step. Next video में हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन दे देंगे। तो अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना, शेयर दे कर देना। कोई भी क्वेश्चन हो आपके दिमाग जरूर हमें कमेंट करिए, कमेंट बॉक्स खुला हुआ है आपके लिए, उसमें हम आपको रिप्लाई ज़रूर देंगे। और इस जो भी इन्फॉर्मेशन होता है अपडेट हम आपको देते रहेंगे। अभी जो भी इसमें कुछ अगर छूट गया है तो हमें ज़रूर आप कमेंट करिए, हम आपको कमेंट में रिप्लाई देंगे, या फिर हम नेक्स्ट वीडियो में जितना भी आपका कमेंट होगा सारे कमेंट का रिप्लाई दे देंगे। तो आज की वीडियो यहीं तक। भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कर लेना, हमारा इंस्टाग्राम TELEGRAM CHANNEL है वहाँ पे भी जुड़ जाओ। Thank you so much.